Hello students, how are you? Hope you are well. Students, आज हम आपकी इंग्लिश रीडर बुक से चैप्टर नंबर सेवन करेंगे, a little ball of fur. ये इनकी एक छोटी सी बॉल होती है जो कि एक फर से बनी है, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट होती है जो। Okay students, okay let us start. देखिए स्टूडेंट्स, ये है chapter number seven, the little ball of fur, यानी कि एक छोटी सी बॉल है जो कि एक बहुत ही सॉफ्ट चीज़ से बनी है, उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। The little ones of all birds, animals and humans always look very pretty, can you tell why. जो छोटे छोटे जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि कोई भी उसमें आता है, जैसे बर्ड्स होते हैं, एनिमल्स या फिर कोई भी ह्यूमन, ठीक है, अगर वो छोटे हैं तो वो बड़े ही प्यारे लगते हैं। तो वो क्यों लगते हैं ये हमें बताना है। बिकॉज दे आर टाइनी, यानी कि वो बहुत ही छोटे होते हैं। दे आर हार्मलेस, वो किसी को चोट नहीं पहुंचाते हैं। They are pure at heart, वो दिल के बड़े साफ होते हैं। दे आर हेल्पलेस, वो मजबूर होते हैं। दे आर इनोसेंट, वो बहुत ही इनोसेंट होते हैं, यानी कि बिल्कुल भोले होते हैं। They are God's little flower, या वो भगवान के एक छोटे से फूल होते हैं। इनमें से हमें बताना है कि वो जो है सबसे प्यारे क्यों लगते हैं। उसके बाद है नाउ कंप्लीट दिस सेंटेंस, हमें सेंटेंस को कंप्लीट करना है कि we love all those who are, तो यहाँ हम लिखेंगे who are pure at heart, यानी कि जो दिल के बिल्कुल साफ होते हैं हमें उनसे प्यार होता है, उन सभी से हमें प्यार होता है। आगे देखिए, हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं कि इसमें एक लिटिल बॉल ऑफ फर क्या है। देखिए last the last bell rang, यानी कि रैंग होता है बजने, कि लास्ट बेल, आखिरी बेल बज चुकी है। Children came running and shouting out of the school gate. यहाँ पर एक स्कूल की बात हो रही है कि जो बच्चे हैं वो केम रनिंग एंड शाउटिंग, चिल्लाते हुए और दौड़ते हुए out of the school gate, school से बाहर जा रहे हैं। Sonu did not like running and shouting, लेकिन जो सोनू है वो भागना और दौड़ना और चिल्लाना नहीं चाहता। He came walking gently and slowly, gently होता है धीरे धीरे और स्लोली भी धीरे ही होता है। तो ही केम वॉकिंग, वह चल रहा है बिल्कुल धीरे धीरे से वो चल रहा है। Meow, Sonu heard it and stop. अब सोनू ने एक आवाज़ को सुना, हियर्ड होता है सुनना, उसने एक आवाज़ को सुना एंड रुक गया। मियाऊं, फिर से सुनता है जैसे बिल्ली बोलती है कि meow. He heard it again and looked, वो दोबारा से इसको सुनता है और देखता है। It was in the dustbin near the school gate, और वो जिधर से उसको आवाज़ आ रही होती है उधर ही देखता है और वो देखता है कि it was in the dustbin near, कि वो इन द स्कूल गेट, कि वो एक स्कूल के गेट के पास एक डस्टबिन को देखता है जो स्कूल के गेट के पास है। It was a little kitten, यह एक छोटा सा जो बिल्ली का बच्चा होता है छोटा सा, वो है। सोनू पिक्ड it up, अब सोनू उसको उठाता है and put it into his pocket, और उसको अपने पॉकेट में यानी कि जेब में रख लेता है। It was so small, यह बहुत ही छोटा है। It was like a little ball of fur, यानी कि वो एक छोटी सी जो बॉल होती है, खेलने वाली जो बॉल होती है छोटी सी, और बिल्कुल सॉफ्ट होती है, बिल्कुल रोआ रोआ उसमें होता है, ऊपर से सॉफ्ट सॉफ्ट बिल्कुल ऐसी वो है। But I can't take it home, लेकिन मैं इसको अपने घर नहीं लेकर जा सकता। सैड सोनू टू हिमसेल्फ, अपने आप से वो बात करता है कि मैं इसको अपने घर नहीं लेकर जा सकता। We have a pet dog, कि मेरे पास, हमारे पास एक पेट डॉग है। And our dog does not like cats, और जो डॉग है वो कैट्स को लाइक नहीं करते। What shall I do, मुझे क्या करना चाहिए। सोनू वॉक्ड होम थिंकिंग, अब सोनू सोचते सोचते जो है घर की तरफ चलता है। He reached the corner of his street, अब वो अपनी गली के कोने पर पहुँच जाता है। कॉर्नर होता है कोना और स्ट्रीट गली। He saw a green letter box, तो वो एक ग्रीन लेटर बॉक्स को, लेटर बॉक्स होता है पत्र डालने का जो बॉक्स होता है उसको बोलते हैं। तो वो अपने ग्रीन लेटर बॉक्स को देखता है छोटा सा। It was fixed at the gate of a house, और ये क्या है कि एक जो घर है उसके हाउस, हाउस के जो गेट है उसके ऊपर ये फिक्स है, वहाँ पर लगा हुआ है घर के आगे। It was Mrs Shanti's house, और ये जो घर है वो मिसेज शांति का है घर है। She was a kind old lady, kind होता है दयालु, जो औरत है वो बड़ी ही दयालु औरत है। Mrs Shanti is gentle lady, वो बहुत ही जो है जेंटल लेडी है, दयालु औरत है। Said Sonu to himself, Sonu अपने आप से बात करता है कि वो बहुत ही दयालु है। शी हैज़ नो डॉग, उसके पास कोई डॉग भी नहीं है। She is like, she shall like to have this little kitten, और वो जो है छोटे से जो किटन है उसको ज़रूर अपने पास रखना पसंद करेगी। So he took out of his pocket the little ball of fur, वो छोटी सी बॉल, फर की बॉल को अपने पॉकेट में से बाहर निकालता है। He put it inside Mrs Shanti's letter box, अब वो क्या करता है कि उस छोटे से जो बॉल का जो फर की जो बॉल है उसको बाहर निकालता है अपने पॉकेट से और बाहर निकालता है और क्या करता है, he put it inside Mrs Shanti's letter box. जो मिसेज शांति के घर के बाहर जो छोटा सा लेटर बॉक्स होता है वो क्या करता है उसको उसमें रख देता है। Then he went and stood behind the big banyan tree near Mrs Shanti's house. अब वो क्या करता है कि अब वो ही वेंट, वो जाता है and stood behind the big banyan tree, और बिग एक बहुत बड़ा जो बनियन का ट्री है वो उसके पीछे जाके चला जाता है, जो कि मिसेज शांति के घर के पास ही एक बनियन का ट्री है, वो उसके पीछे चला जाता है और वहाँ पर जाके खड़ा हो जाता है।
A little later Mrs Shanti came out at her gate. अब क्या होता है कि जो थोड़े से समय के बाद Mrs Shanti came out और एट हर गेट, वो अपने घर पर, घर के बाहर आती है गेट पर। She open the letter box, और वो लेटर बॉक्स को ओपन करती है, खोलती है। ओपन होता है खोलना। She wanted to see if there are any letter in it. और वो देखना चाहती है कि क्या इसके अंदर कोई लेटर तो नहीं है। But there was no letter in it, लेकिन उसके अंदर कोई भी पत्र नहीं था। लेटर होता है पत्र, लेकिन उसके अंदर कोई भी पत्र नहीं था वहाँ पर। She saw only a little ball of fur in it. वो सिर्फ एक छोटी सी बॉल को देखती है जो कि फर की है, वो सिर्फ वहीं वहाँ पर सिर्फ उसी को देखती है। ओह शी सेड, वो कहती है कि ओह what a little kitten, कितना प्यारा किटन है। I shall keep it as a pet in my house. वो कहती है, अपने आप से ही बात कर रही है कि आई शैल कीप इट, कि मुझे इसको रखना चाहिए, it as a pet in my house, मेरे घर में इसे मुझे अपने एक पालतू के रूप में रखना चाहिए। व्हेन इट ग्रोज अप, और जब ये बड़ा हो जाएगा, it will keep the mice away from my house, और यह मेरे घर से जो चूहे होते हैं घरों में, आपने देखे होंगे बच्चे कि घरों में जो है छोटे छोटे चूहे घूमते हैं कई बार, तो क्या होता है कि ये जो ये बिल्ली जब बड़ी हो जाएगी, बिल्ली बन जाएगी, तो इससे क्या होगा कि जो घर में मेरे घर के जो चूहे हैं वो घर से दूर रहेंगे, भाग जाएंगे मेरे घर से। मिसेस शांति टुक अप, उसको उठाती है, the little ball of fur, उस छोटे से बॉल, फर की जो बॉल उसको उठाती है, and danced back into her house, और वो नाचती हुई अपने घर के अंदर चली जाती है, यानी कि वो काफ़ी खुश है इसका मतलब। She was talking to the kitten, और अब वो क्या करती है, जैसे वो काफ़ी खुश तो अपन अपने घर के अंदर जा रही है और जाते जाते अपने वो छोटे से किटन से बात करती हुई जाती है। मियाऊं मियाऊं, उसकी ही लैंग्वेज में वो बात करती है, जो एक छोटा सा किटन जैसे बोलता है कि मियाऊं मियाऊं। Come I will give you milk, कहती है कि आओ मैं तुम्हें दूध दूंगी। सोनू टर्न, अब सोनू मुड़ता है, टर्न होता है मुड़ना, एंड वेंट होम स्माइलिंग, और अपने घर चला जाता है वो हंसते हुए अपने घर चला जाता है, क्योंकि वो जो चाहता था वही हुआ। वो उसको अपने घर तो नहीं जा सकता था, लेकिन जैसे उसने मिसेस शांति के घर को देखा तो उसको याद आया कि मिसेस शांति जो है बहुत ही दयालु हैं और वो उसको ज़रूर रखेंगी। तो देखिए बच्चों, किस प्रकार से उसने अपने दिमाग से एक छोटे से किटन को एक बहुत ही अच्छे जगह पर उसको पहुंचा दिया। ओके स्टूडेंट्स, हो शायद आपको ये चैप्टर बहुत ही अच्छा लगा होगा और समझ में भी आ गया होगा। Okay, thank you.